Arbi patte के पकौड़े तो आपने कई बार खाए होंगे, क्या आपने ग्रेवी वाले पकौड़े ट्राई किए हैं? एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी आपको। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर arbi patte को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। जो डंठल जो होती है ना, इसे मैंने अलग कर लिया कट करके, ताकि इसे फोल्ड करने में आसानी हो। तो इसे मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम बेसन के घोल बनाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर लिया एक कप बेसन यानी कि ढाई सौ ग्राम। अब मैं इसमें डालूंगी एक बड़ा चम्मच जिंजर गार्लिक ग्रीन चिली का पेस्ट, एक चम्मच डालेंगे हम नींबू का रस। इसे डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि जो खुजली वगैरह होती है जीभ में वो नहीं होगी। थोड़ा सा डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, साथ में मैं यहाँ पर डालूंगी गरम मसाला पाउडर। अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल के इसे हम करेंगे बढ़िया से मिक्स। अगर आप चाहें तो यहाँ पर कुछ भी मसाला और अपना मनपसंद यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। नींबू का रस नहीं है तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर आम का अचार जो घर में बनाए जाते हैं सभी घर में, वहाँ पर आप मिक्स करके इसमें ऐड कर सकते हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो उसके बाद मैं यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसे अच्छी तरह से घोल बना कर रेडी करूँगी। तो बस यहाँ पर घोल देखिए मैंने यहाँ पर बना कर रेडी कर लिया है, ज़्यादा मैंने यहाँ पतला नहीं किया है। तो बस इसे हम रखते हैं साइड में। अब हम चलते हैं पत्तों में बेसन लगाने के प्रोसेस में। तो बस मैंने यहाँ पर अरबी के पत्ते एक पीस ले लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर उल्टा रखा है और सीधा तरफ मैंने यहाँ पर पीछे रखा है, यानी कि नीचे रखा है। और उसके बाद मैं यहाँ पर हाथों से इस तरह से बेसन की लेप लगाऊंगी, जिसे आप उपटन लगाते हैं अपने फेस में, सेम उसी तरह से यहाँ पर आपको यहाँ पर पत्तों में उपटन लगाना है। तो बस इसे हम अच्छी तरह से यहाँ पर लगा देंगे। तो एक बार बना के देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा टेस्टी यम्मी खाने में रहेगी। आप एक बार खाएंगे तो बार बार इसे बनाना पसंद करेंगे आप। तो बस मैंने एक पत्तों में लगा दिया है, दूसरे पत्तों फिर से ऊपर से रखेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसे हम हल्का से इसे प्रेस करेंगे ताकि चिपक जाए। और दूसरे पत्तों में फिर से हम इस तरह से लेप यानी कि उपटन लगाना शुरू करेंगे पत्तों में। और तीसरी वाली भी यहाँ पर हम रखेंगे, सेम इसी तरह से प्रोसेस से रेडी करेंगे। तो आप यहाँ पर दो पत्ता, तीन पत्ता, चार पत्ता जैसे आप यहाँ पर रखना चाहते हैं, आप इससे बनाना चाहते हैं तो उस तरह से बना सकते हैं, अपना मनपसंद आपका ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद हम साइड से इस तरह से हल्का सा फोल्ड करेंगे और देखिए इस तरह से दोनों तरफ से मैंने यहाँ पे कर दिया है। और बीच से हम फोल्ड करना शुरू करेंगे। तो बहुत आसान तरीके से बन जाती है फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ईजी है, बना कर देखिएगा आप ज़रूर, आपको पसंद आने वाली है। और बीच में इस तरह से प्रेस करते हुए इसे हम अच्छी तरह से रोल बना के रेडी करेंगे। तो देखिए एक रोल यहाँ पर मैंने इसे रेडी कर लिया है। तो चलिए मैं आपको दूसरी बार फिर से दिखाती हूँ। बस मैंने यहाँ पर लिया अरबी के पत्ते, फिर से हमें यहाँ पर लगा देना है पत्तों में उपटन यानी कि बेसन के घोल। उसके बाद यहाँ पर हमें इसे फोल्ड कर देना है। तो मैंने यहाँ पर तीन पत्ता दिया है यहाँ पर। उसके बाद इस तरह से मैं फोल्ड कर देंगे और किनारों में नहीं चिपक रही है, थोड़ा सा यहाँ पर आप बेसन का घोल और लगा दें, बिल्कुल इस तरह से।
और बस एक से दो बार इस तरह से आप घुमा लें। देखिए रेडी हो चुकी है। बस सभी को बना के रेडी कर लिए। तो मैंने यहाँ पर टोटल तीन पीस बना कर रेडी किया है। हम चलते हैं इसे स्टीम करने के प्रोसेस में। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक जाली। आप कोई भी जाली यहाँ पर ले सकते हैं जिसका ऊपर आप बैंगन टमाटर पकाते ही होंगे, आपके घर में तो हो ही जाएगा, तो आप उस पर भी कर सकते हैं। और मैंने गैस के ऊपर एक बड़े बर्तन में पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है। तो पानी यहाँ पर बॉईल हो चुकी है। इसका ऊपर रखेंगे हम जाली स्टीम करने के लिए और उसका ऊपर हम रख देंगे ढक्कन ताकि स्टीम जो निकले अच्छी तरह से उसे पक सके। और हमें यहाँ पर सात से आठ मिनट के लिए इसे पकाना है धीमी आंच में। तो देखिए मैंने यहाँ पर टोटल नौ मिनट के लिए पकाया था। तो देखिए बॉईल हो चुकी है और मैंने ठंडा कर लिया है। और हम अच्छी तरह से इसे कट करके रेडी करेंगे। हल्का से इसे काट कर निकाल देंगे। तो यहाँ आप फ्रेंड्स एक ज़रूरी टिप्स कि आप यहाँ पर इसे ठंडा होने के बाद ही कट कीजिएगा। अगर गर्म में करेंगे तो क्या होंगे, सब पत्तों का जो पंखुड़ी है खोने लेंगे, टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे, तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। इन बातों का भी ध्यान दीजिएगा। और ठंडा होने के बाद देखिए कितना सुंदर से यहाँ पे कट के रेडी हो चुकी है। बस सभी को हम इसी तरह से कट करके रेडी करेंगे। तो मैंने यहाँ पर सभी को कट कर लिया है तीनों पीस। अब हम चलते हैं फ्राई करने के प्रोसेस में। तो मैंने एक फ्राई पैन में डाल दिया है तेल। तो तेल गर्म हो चुकी है। बस एक एक पीस करते हुए इसे हम सजा देंगे तेल में फ्राई होने के लिए। तो जितने यहाँ पर पैन में अट रहे उतने मैंने यहाँ पर डाल दिया है। एक तरफ हो चुकी है, इसे भी हम पलट देंगे। तो ज़्यादा हाई फ्लेम पे इसे नहीं पकाएं, लो टू मीडियम में ही पकाएं। तो सभी को हम इस तरह से पलट के रेडी करेंगे। और दूसरी तरफ भी हम सेम इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक हम पकाएंगे। देखिए दोनों तरफ से मैंने पका लिया, इसे हम निकाल लेंगे छन्नी में। तो देखिए मैंने इस तरह से कलर रखा है, आप चाहे और डिप करना तो और यहाँ पर आप फ्राई कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक पैन ग्रेवी बनाने के लिए। उसका मैं डाल दूँगी हम एक टेबल स्पून तेल, ज़्यादा मैं तेल नहीं डालूँगी। उसके बाद मैं यहाँ पर डालूँगी प्याज एक पीस कटा हुआ, हल्का से इन्हें भून लेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी लहसुन और आधी और सूखी लाल मिर्च मैंने दो पीस लिया है। बस इसे भी हम डाल देंगे। इसे हम हल्का सा दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ पर प्याज को इतना भुने कि हल्का सा सॉफ्ट हो जाए, बस उतना यहाँ पे भुनना है। तो देखिए हल्का सॉफ्ट हो चुके हैं। इसे हम निकाल लेंगे प्लेट में और ठंडा होने के बाद इसे हम पेस्ट बना के रेडी करेंगे। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक पैन, उसमें मैं डाल दूँगी दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल जैसे गर्म हो जाएगा उसमें डाल देंगे आधे छोटे चम्मच जीरा और एक पीस तेज़पत्ता। आप यहाँ पर चाहे तो कुछ खड़े मसाले भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी प्याज लहसुन आदि का पेस्ट और इसे हम हल्का सा भून लेंगे तभी और बाकी मसालों को हम ऐड करेंगे। तो लगभग यहाँ पर हम दो मिनट के लिए इसे भून लेंगे। तो ग्रेवी वाली फ्रेंड्स एक बार बनाकर जरूर देखिएगा, वो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच से हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है कश्मीरी लाल मिर्च। अब दोनों को हम अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पर हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे, जैसे कि आधी छोटे चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मैंने गुलकी पाउडर डाल दिया है। और सभी को हम बढ़िया से मिक्स करेंगे। और मसाले मैंने भून लिया अच्छी तरह से करीब पाँच मिनट के लिए। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ गर्म पानी। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक कप डाला है गुनगुना पानी। यहाँ पर ठंडा पानी बिल्कुल भी यूज मत कीजिएगा। और हम बढ़िया से इसे करेंगे मिक्स। अब इसमें डाल देंगे हम स्वाद अनुसार नमक। तो नमक यहाँ पर ध्यान से डालना है, क्योंकि मैंने यहाँ पे पकौड़े में भी नमक दिया था, तो ग्रेवी के हिसाब से हमें यहाँ पर नमक को ऐड करना है। अब इसे हम ढक्कन लगा देंगे बॉईल होने के लिए। तो बस मैंने यहाँ पर दो मिनट के लिए इसे बॉईल किया था। अब मैं इसमें डाल दूँगी दो पीस हरी मिर्च स्लाइस कट किया हुआ, और डाल देंगे हम आधे छोटे चम्मच सब्जी मसाला पाउडर। इसे भी हम करेंगे बढ़िया से मिक्स। आप चाहे तो फ्रेंड्स यहाँ पर सब्जी मसाला भी स्किप कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी फ्राई किया हुआ arbi patte के पकौड़े। तो मैं यहाँ पर आधा ही यहाँ पर ऐड करूँगी ग्रेवी में, आधा हम फ्राई करके हम लोग खाने वाले, क्योंकि मेरे घर में अधिकतर पसंद करते हैं। और हम इसे एक मिनट के लिए पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो क्या होंगे arbi patte के पकौड़े के पंखुड़ी खुलने लगेंगे। तो मैंने एक मिनट के लिए पकाया है। उसके बाद हम धनिया पत्ता डाल देंगे। लीजिए फटाफट यहाँ पर बन के रेडी हो चुकी है। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स ये रेसिपी आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।